आज स्टार्ट करते हैं Hyperbola के कुछ सवालों से जो हमने पिछली क्लास में पढ़ा था, उसके ऊपर कुछ सवाल लेते हैं। मान लीजिए आपको मैं एक इक्वेशन देता हूँ, let's say y square minus sixteen x square बराबर सिक्सटीन। ये एक, एक Hyperbola की इक्वेशन है और आपको बताना है कि इस Hyperbola के फोकाई क्या होंगे। दूसरा आपको बताना है Hyperbola के वर्टिसेस कौन से होंगे। तो बाय डेफिनेशन ये जो चीज़ें होती हैं Hyperbola के लिए वो बतानी है सब। और आपको बताना है इसेंट्रिसिटी क्या होगी, और चौथा बताना है आपको लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम क्या होगी। तो आप ये देखेंगे इसको गौर से तो आप इसको स्टैंडर्ड इक्वेशन में कन्वर्ट कर पाएंगे इस Hyperbola को। स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होगी इसकी, y square upon sixteen minus x square upon one is equal to one. ये कैसा Hyperbola दिख रहा है आपको? ये वर्टिकल Hyperbola है जिसमें ए की वैल्यू कितनी है, फोर है, और बी की वैल्यू वन है। और ए क्या होता है? ए होता है ओरिजिन से लेकर जो पहला वर्टेक्स होता है उसके बीच की दूरी होती है Hyperbola के लिए। यानी वर्टेक्स तो हमें सीधे से पता लग गए, तो ए की वैल्यू फोर है, बी की वैल्यू वन है। सी स्क्वायर क्या होता है Hyperbola के लिए? C square is equal to A square plus, ellipse में माइनस होता है यहाँ प्लस होता है, तो A square plus B square मतलब सोलह और एक सत्रह आ जाएगा, यानी सी की वैल्यू आ जाएगी अंडर रूट सेवनटीन। और फोकाई के कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं वर्टिकल Hyperbola के लिए? वर्टिकल Hyperbola के लिए एक कोऑर्डिनेट होगा जीरो कॉमा सी, एक होगा जीरो कॉमा माइनस सी। तो यानी पहला का जो आंसर हो जाएगा फोकाई का वो हो जाएगा zero comma under root seventeen और zero comma minus under root seventeen मेरा दूसरा फोकस होगा। इन दोनों को मिला के मैं फोकाई बोलूंगा। वर्टिसेस काफी आसान है, वर्टिसेस क्योंकि हम जानते हैं ए दूरी पे होता है सेंटर से वर्टिसेस, तो अगर सेंटर हम ओरिजिन पे मान रहे हैं और वाई एक्सिस पे उसकी ट्रांसवर्स एक्सिस है, कॉन्जुगेट एक्सिस क्या है, एक्स एक्सिस, और ट्रांसवर्स एक्सिस वाई एक्सिस है, तो जो वर्टिसेस होंगे वो हो जाएंगे zero comma four and zero comma minus four. और इसेंट्रिसिटी सिंपल होती है, इसेंट्रिसिटी होती है सी बाय ए, और यानी कहने का मतलब है इसेंट्रिसिटी हो जाएगी इस केस में under root seventeen by four. ये आप देख सकते हैं वन से बड़ी वैल्यू है, because under root seventeen four से बड़ी होगी तो ये वन से बड़ी हो जाएगी। तो ये आंसर आ गया इसेंट्रिसिटी का। और लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम होती है two B square by A, तो एक्चुअली बी की वैल्यू वन है और ए की वैल्यू फोर है, तो टू अपॉन फोर यानी कि वन अपॉन टू आंसर आ जाएगा। तो उस कॉर्ड की जो लेंथ आएगी two B square by A वो वन अपॉन टू है, यानी हाफ इधर होगी और हाफ इधर होगी वाई एक्सिस के, ठीक है, वाई एक्सिस के आधी इधर होगी और आधी इधर होगी। इस तरीके से हम ये सब चीज़ें देख पा रहे हैं यहाँ पे। एक और सवाल लेते हैं। ये तो पिछला सवाल एक कंस्ट्रक्शन के ऊपर था, मैंने एक वर्टिकल Hyperbola लिया, वैसे ही मैं एक हॉरिजॉन्टल Hyperbola भी ले सकता था, बट I hope कि आप वो सब कर लेंगे। एक और सवाल लेते हैं, find the equation of the hyperbola with foci. Foci दिया हुआ है plus minus three comma zero and vertices plus minus under root eleven by two comma zero. अब under root eleven by two आपका थ्री से कम होता है, ये आपको वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स दिए हुए हैं और थ्री थ्री पे क्या है, फोकाई है। तो आपको बताना है इक्वेशन ऑफ Hyperbola क्या होगा। तो यहाँ पे आ, साफ सी बात है, ये एक स्टैंडर्ड इक्वेशन दी हुई है Parabola की, स्टैंडर्ड इक्वेशन दी हुई है Hyperbola की, और ये हॉरिजॉन्टल Hyperbola है जिसमें जो वर्टेक्स है वो आपको दिया हुआ है under root eleven by two comma zero पे और फोकाई दिया हुआ है थ्री कॉमा जीरो पे। ऐसे ही लेफ्ट की ओर भी होगा, ठीक है, ये minus eleven root root eleven by two और ये हो जाएगा माइनस थ्री एफ वन। पर जो जानने वाली बात है वो ये है कि ये दूरी जो होती है वो होती है ए, और ये जो फोकस तक की दूरी होती है वो होती है सी। यानी आपको ए की वैल्यू दी हुई है under root eleven by two, A A basically दूरी होती है, ठीक है। तो सेंटर से आपके वर्टेक्स की दूरी है वो ए है, वो रूट इलेवन बाई टू है, और सी की वैल्यू दी हुई है थ्री, जो कि सेंटर से और फोकस के बीच की दूरी है, सेंटर और फोकस के बीच की दूरी है। तो ए और सी पता लग गया, और क्या चाहिए होगा आपको, बस बी और चाहिए बस। तो हम निकाल सकते हैं C square is equal to A square plus B square. तो बी स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी C square minus A square, C square हो जाएगा नाइन माइनस ए स्क्वायर हो जाएगा इलेवन अपॉन फोर। जब आप एलसीएम लेंगे तो आएगा थर्टी सिक्स माइनस इलेवन यानी ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर, यानी बी स्क्वायर की वैल्यू होगी twenty five upon four, A square की वैल्यू हो जाएगी इलेवन अपॉन फोर, यानी इक्वेशन बन जाएगी Hyperbola की x square upon A square यानी eleven upon four minus y square upon B square twenty five upon four is equal to one. Four आप भले एलसीएम ले लीजिए और इसको आप भले इधर ले आइए, कहीं भी कर लीजिए, तो ये उस तरह बन जाएगा। ये आपके पास आंसर आ जाएगा four times x square upon eleven minus y square upon twenty five is equal to one, ये आंसर आ जाएगा। अगला सवाल करते हैं, find the equation of the hyperbola whose vertices are plus minus seven comma zero and eccentricity is equal to four upon three. क्योंकि वर्टिसेस दिए हुए हैं plus minus seven comma zero पे एक ही वैल्यू हो गई आपकी सेवन, और एसेंट्रिसिटी होती है सी बाय ए बराबर दिया हुआ है फोर बाय थ्री, ठीक है। तो सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, सी की वैल्यू हो जाएगी four by three multiply by A, यानी four by three multiply by seven, A की वैल्यू सेवन है, तो सी की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास ट्वेंटी एट बाय थ्री। अब मुझे बी की वैल्यू निकालनी होगी, मैं जानता हूँ बी स्क्वायर बराबर होता है C square minus A square hyperbola के लिए, तो C square minus A square मैं कर दूंगा ट्वेंटी एट का square upon nine minus A square यानी कि फोर्टी नाइन, सेवन का स्क्वायर यानी कि फोर्टी नाइन, तो ये इससे बी स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। फिर आपको आपका इक्वेशन क्या हो जाएगा, क्योंकि कैसा कैसा Hyperbola है, हॉरिजॉन्टल Hyperbola है, इक्वेशन आ जाएगी आपकी x square by a square minus y square by b square is equal to one. तो ए की वैल्यू पता ही है आपको सेवन, और बी की वैल्यू, बी स्क्वायर की वैल्यू, ए स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी फोर्टी नाइन यहाँ से, और बी स्क्वायर की वैल्यू आप यहाँ से निकालेंगे, दोनों वैल्यू का आप यहाँ पे पुट करेंगे तो आपका आंसर आएगा। एक और सवाल करते हैं, find the equation of hyperbola whose foci are zero comma plus minus under root ten passing through two comma three. ऐसा Hyperbola जिसके फोकाई ये हों और वो इस पॉइंट से होके गुजरता हो, वो बताना है आपको। फोकाई से देख के पता लग रहा है ये कैसा Hyperbola है, वर्टिकल Hyperbola है। ठीक है, ये वर्टिकल Hyperbola है, साफ है, और जिस केस में आपको पता है सी की वैल्यू है अंडर रूट टेन, क्योंकि जो सेंटर से फोकाई की दूरी है वो सी होती है, वो अंडर रूट टेन दी हुई है आपको। और हम जानते हैं कि सी स्क्वायर होता है a square plus b square, यानी सी स्क्वायर हो जाएगा टेन, यानी कहने का मतलब है therefore a square plus b square बराबर टेन हो जाएगा, क्योंकि सी की वैल्यू अंडर रूट टेन है। और ये एक रिलेशन हो गया, ठीक है, ए स्क्वायर और बी स्क्वायर में, इसको नाम देते हैं लेट से वन, फर्स्ट इक्वेशन। और दूसरा मैं जानता हूँ कि जो मेरे इक्वेशन होगी, जो कि वर्टिकल Ellipse है, तो जो मेरी इक्वेशन होगी, मैं मान लेता हूँ let the equation be y square upon a square minus x square minus x square upon b square is equal to one. ये मैं इक्वेशन मान सकता हूँ, ऐसी इक्वेशन होगी क्योंकि वर्टिकल Ellipse है तो y square upon a square minus x square upon b square type की होगी, ठीक है। तो और इस ये जो Ellipse है, ये जो मेरा इस पॉइंट से होके गुजरता है टू कॉमा थ्री से, यानी इसको सेटिस्फाई करेगा, ठीक है, टू कॉमा थ्री से गुजरता है, सेटिस्फाई करना चाहिए, यानी मैं देयरफॉर बोल सकता हूँ y की जगह मुझे थ्री डालना चाहिए था, तो यानी थ्री का स्क्वायर यानी nine upon a square minus four upon b square is equal to one. एक रिलेशन मेरे पास ये आ गया, इसको मैं बोलता हूँ लेट से सेकंड इक्वेशन। तो मेरे पास दो इक्वेशन है, पहली ये है, दूसरी ये है, और मेरे पास दो वेरिएबल सॉल्व करने के लिए, एक तो मुझे सॉल्व करना है ए स्क्वायर और एक मुझे सॉल्व करना है, ये दोनों सॉल्व हो जाएगा तो मेरे Hyperbola की इक्वेशन मुझे पता लग जाएगी, ठीक है। तो दो इक्वेशन है और दो वेरिएबल है, ए स्क्वायर और बी स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपको सॉल्व करना है, ठीक है। कैसे सॉल्व करेंगे आप? बेसिकली पहली वाली इक्वेशन से ए स्क्वायर क्या हो जाएगा, टेन माइनस बी स्क्वायर हो जाएगा, उसको आप यहाँ डाल दीजिए टेन माइनस बी स्क्वायर को, वैसे सॉल्व हो जाएगा। तो सेकंड को सिंप्लीफाई करिए पहले, सेकंड इक्वेशन क्या बन रही है देखिए, सेकंड इक्वेशन बन जाएगी nine b square minus four a square is equal to a square b square. ये इक्वेशन बनती हुई दिख रही है, nine b square minus four a square is equal to a square b square. फिर आप क्या करिए, या ए स्क्वायर को बी स्क्वायर में कन्वर्ट कर दीजिए या बी स्क्वायर को ए स्क्वायर में कर दीजिए पहली इक्वेशन से। पहली इक्वेशन से मान लीजिए मैं ए स्क्वायर की वैल्यू डाल देता हूँ, ए स्क्वायर की वैल्यू डाल दूंगा टेन माइनस बी स्क्वायर, ठीक है। तो इसी इक्वेशन में टेन माइनस बी स्क्वायर डाल देते हैं, देखते हैं आगे क्या बनता है। तो इसी इक्वेशन में मैं ए स्क्वायर की जगह डाल दूंगा टेन माइनस बी स्क्वायर, तो ये बन जाएगा nine b square minus four times ten minus b square into is equal to ten minus b square multiply by b square. तो सारा इक्वेशन मैंने बी में कन्वर्ट कर लिया पहली इक्वेशन का यूज करके। तो ये बन जाएगा मेरे पास nine b square minus forty plus four b square is equal to ten b square minus b to the power four. इस b to the power four को इधर ले जाइए, यानी b to the power four, ये नौ और चार तेरह, तेरह में से दस गए तो तीन, यानी plus three b square minus forty is equal to zero, ये बचेगा। इसका फैक्टराइजेशन करना पड़ेगा मेरे को इसका, तो क्या करने पाएगा, एट फाइव ज़ा फोर्टी होता है, यानी b to the power four plus eight b square minus five b square minus forty is equal to zero. अगर मैं बी स्क्वायर लूँगा कॉमन तो बचेगा b square plus eight, minus five common लूँगा तो बी स्क्वायर प्लस एट। अब b square plus eight common ले लेते हैं तो क्या आएगा, b square minus five into b square plus eight is equal to zero. दो सॉल्यूशन आएंगे इसके, या तो b square is equal to five या फिर b square is equal to minus eight. अब क्योंकि बी स्क्वायर एक स्क्वायर क्वांटिटी है तो वो नेगेटिव कभी नहीं हो सकती, या तो जीरो होगी या पॉजिटिव होगी, इसलिए ये आंसर मेरा रिजेक्ट हो जाएगा और ये आंसर एक्सेप्ट हो जाएगा। यानी बी स्क्वायर की वैल्यू होगी फाइव, ए स्क्वायर की क्या वैल्यू होगी, ए स्क्वायर हो जाएगा टेन माइनस बी स्क्वायर पहली इक्वेशन से, यानी हो जाएगा टेन माइनस फाइव यानी कि फाइव। यानी इसमें ए और बी दोनों बराबर हैं, ये कौन सा Hyperbola है, इक्विलेटरल Hyperbola है। यानी यहाँ पे इक्वेशन बन जाएगी आपकी y square upon five minus x square upon five is equal to one, यानी कुल मिला के बन जाएगी y square minus x square is equal to five.